आक्षमिक प्रबंदन में अस्थानिये प्रसासन की भूमिका का अस्थानिये प्रसासन की भूमिका का बर्णन कीजिए बरणन कीजिए उत्तर लिखो आक्समिक प्रबंधन में अस्थानिय प्रसासन की भूमिका अस्थानिय प्रसासन की भूमिका अती महत्वपून रही हैं अती महत्वपून रही हैं वे विशेष वे विशेष कार अस्थानों से वे विशेष कर अस्थानों से वाकिफ रहते हैं वाकिफ रहते हैं उन्हें राहत सिविरों का निर्मार करना चाहिए भोजन पानी से लेकर चिकित्सा भोजन पानी से लेकर चिकित्सा तौक की विवस्था होनी चाहिए ये सब दिखावे के लिए नहीं बलकि तन मन से लग जाना चाहिए अब मालो कि जो भुकंप है भुकंप है चाहिए सुनामी है आती है तो तुम्हारे इर्दगिर्द सुनामी अगर आ गई है तुम वहीं के निवासी हो तुम वहीं के निवासी है तो तुम तो जानता है कहां क्या चीज़ है अस्थान में कई बार भुकाम चैसुनामी आया तुसे तु परचित है, मरो दो तबड़ों से बिगा जाए, परचित है, तो तु परचित है तो तु अस्थानी मान लो भुकाम पा गया, कहीं दूसरे जगा के लोग गवरा गया आये हैं घुमने के लिए, तो क्या करना है, तुम्हे उसमे लग जाना बचाने के लिए, इसलिए कि जानते हो कब क्या आता है, कब क्या होता है, तनमंधन से, यानि पैसों से लग जाना क्या ही है, जनता तो लग जाएगी, जनता में कोई कमी नहीं है, इसलिए कि अभी भी कहीं रोट पर कोई जाता है, एक्सिडेंट होता है, कोई का के जो नेता हैं ऐसा लत्खुर हो गया है कि उस अब पैसवा उधर से रिटर्न करना होगा तो छोरा लेगा बगली अब आई बे न करेगा पैसा इसी से जनता भी अपना जो है रास्ता बदाल लेती तो आख क्प्रबंधन के समय कम से कम अस्थानिय लोगों को पैसा नहीं लगाये तो तनमन्स तन से लगा सकता है ना तन से लग जाना चाहिए अगर तुम जा रहे हैं कोई गिर गिया है तो उसको उठा देना चाहिए यह मनुस्यता की पहचान होती है प्रस्ना गिला लिखो आग लगने की स्थिती में क्या प्रबंधन करना चाहिए कि आप प्रबंधन करना चाहिए अब यहां उत्तर लिख रहा है कि आग लगने की स्थिती में का प्रबंधन करना चाहिए तो कह रहे हैं अगनी समक के अंत्र को बोलाना है कि गलत कह रहा है अंसर ठेक आग लगने की स्थिती में आप जहां भी हो पानी बाल्टी से लोटा से उठाके बिगना शुरू कर दो आएक अगनी समक के अंतर का फोन करें कि सब लोग वो अगनी समक वला भेर जल्दी आउ लागलबा जल्दी आउ लागलबा तल जारी का हो जी राखियो जी और दुछारे बल्टी बीगेगा पनिया तो कुछ तो कम होगा तब तक कुई अंतरा आ जाएगा तब लाग के सब लोग फोन में लागा रहा लेगो आगलबा लगने की इस्थिती में सबसे प्राथ मिक्ता है सबसे प्राथ मिक्ता है इर्द गिर्द के जो ब्यक्ती जहां भी हो वे अपने जिस किसी भी बरतन ने पानी लेकर आग लगे अस्थान पर फेकना सुरू कर देना चाहिए तथा अगनी समके यंत्र तथा अगनी समके यंत्र को इसी समय में को इसी समय में बुलाना चाहिए आग बुजाने के लिए बालू कुए का पानी तलाप का पानी का परियोग करना चाहिए का परियोग करना चाहिए हसे हुए लोगों को निकालने का परियास करना चाहिए हसे हुए लोगों को लिकालने का परियास करना चाहिए जले हुए भाग पर ठंधा पानी डालना चाहिए अधिक जले लोगों को अस्पताल तक पहुचाना चाहिए अस्पताल तक पहुचाना चाहिए अस्पताल तक पहुचाना चाहिए